स्वागत है दोस्तों आपका Confusion 9.2.11 में। दोस्तों यहाँ एक न्यूज़ आई है और ये न्यूज़ ये है कि बिहार अमीन भर्ती 2020 से संबंधित है और 12वीं पास के लिए अमीन के पदों पर 40 भर्तियां निकाली गई हैं। और बहुत सारे लोग जो होंगे इससे पहले भी बिहार अमीन का फॉर्म फिलअप करवाया जा चुका है, उसका अभी तक कोई अता पता नहीं है, लेकिन यहाँ पे अलग से एक बार फिर से 40 भर्तियों के लिए आवेदन मांगा गया है। पहले इसका हम बात कर लेते हैं, उसके बाद जो पहले का फिलअप किए हुए हैं उसका क्या हुआ क्या नहीं हुआ, फिर उस पर हम लोग आएंगे बात, क्योंकि इससे पहले भी जो भी फॉर्म फिलअप किए हैं बिहार अमीन का उस पर फिर हम बाद में चर्चा करेंगे। ये जो फिर नया जो 40 भर्तियां निकाली गई हैं उस पर हम पहले बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए लास्ट मॉडिफाइड यहाँ पे है वेडनेसडे सितंबर 23 2020 चौदह बज के पैंतालीस इंडियन स्टैंडर्ड टाइम पे ये अपडेट किया गया है, यानी कि ये 23 सितंबर 2020 का न्यूज़ है। और अब देख लीजिए कि क्या है, कहाँ से होगा। तो इसका जो ऑनलाइन फॉर्म जो फिलअप होगा वो आपका बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद पे होगा, Bihar combined entrance competitive examination board पे होगा। यहाँ से आप लोग फॉर्म यहाँ पे फिलअप कर, कर दीजिएगा। होम पेज पे आपका यहीं पे सारा लिंक दे दिया जाएगा, वहीं से आप लोग डायरेक्ट इसे फिलअप कर दीजिएगा। तो चलिए फिलअप करने से पहले हम लोग देख लेते हैं आखिर एक्चुअली में है क्या, क्या इसके लिए ज़रूरी है। तो यहाँ पे लिखा गया है B C E C B, B C E C E B Amin recruitment 2020 Bihar संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद B C E C E B ने अमीन के पदों पर 40 वैकेंसी निकाली है। चयनित उम्मीदवारों को बिहार सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग में नियुक्ति मिलेगी। इन भर्ती के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया 30 सितंबर से शुरू होगी। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि 31 अक्टूबर 2020 है, यानी कि आप लोग को लगभग एक महीना का पूरा टाइम दिया जा रहा है। 30 सितंबर से शुरू होगा और 31 अक्टूबर लास्ट डेट है फॉर्म फिलअप का। रजिस्टर्ड अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन करने व परीक्षा शुल्क भुगतान के लिए चालान डाउनलोड करने की अंतिम तिथि 29 अक्टूबर 2020 है। और रजिस्टर्ड अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन भरने एवं चालान डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड अथवा नेट बैंकिंग के माध्यम से परीक्षा शुल्क का भुगतान की अंतिम तिथि 31 अक्टूबर 2020 है। परीक्षा तिथि की घोषणा बाद में की जाएगी। और कहाँ पे सारा कुछ होगा तो यहाँ पे वेबसाइट है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं B C E C B board dot B I H dot in पे होगा। अब कौन लोग इसके लिए एलिजिबल हैं, कैसे इसका सिलेक्शन प्रोसेस होगा, वो भी हम लोग एक बार इस वीडियो में देख लेते हैं। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी नया न्यूज़ आए उसका वीडियो अगर मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुंच सके। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
तो यहाँ पे देखिए शैक्षणिक योग्यता बोल रहा है कि किसी भी स्ट्रीम से बारहवीं पास, यहाँ पे किसी भी स्ट्रीम बोल रहा है। और वेतनमान जो है वो लेवल थ्री है, इक्कीस हज़ार सात सौ से sixty nine thousand one hundred रुपये के बीच। चयन देखिए कैसे होगा। चयन यहाँ पे बोल रहा है आवेदकों के आवेदनों को उनके बारहवीं के प्राप्तांक, जो बारहवीं में जो उन्होंने अंक प्राप्त किए हैं उसके अनुसार वह कार्य अनुभव के आधार पर सीबीटी के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। कुल रिक्तियों के लगभग 10 गुना अभ्यर्थियों को ऑनलाइन कंप्यूटर परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। जो कि इससे जो आप लोग पहले फॉर्म फिलअप किए होंगे अमीन का, उसमें भी सेम प्रोसेस वही चीज़ है। लेकिन एक चीज़ मुझे इसमें समझ में नहीं आ रहा है कि जब पहले ही अमीन की परीक्षा फॉर्म फिलअप करवाया जा चुका है तो फिर से ये अलग से उसी तरह का सेम वही लेवल सारा कुछ वही चीज़ 40 पदों के लिए फिर अलग से क्यों फॉर्म फिलअप करवाया जा रहा है, ये मेरी समझ से बाहर है। अगर आप लोग को किसी तरह का आइडिया है तो कृपया करके कमेंट में हमें अवश्य जानकारी देने का कष्ट करें। तो यहाँ पे एक चीज़ तो क्लियर हो गया कि जो भी फॉर्म भरेंगे उन सबको ऑनलाइन एग्ज़ाम देने के लिए आ, आप लोग को नहीं बुलाया जाएगा, आप लोग को उसमें शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। जैसे 40 है तो 10 गुना अभ्यर्थी, यानी कि 40 गुना आपको 10 कर देंगे तो 400 अभ्यर्थियों को ही केवल शॉर्टलिस्ट किया जाएगा सीबीटी एग्ज़ाम के लिए। यानी कि अगर मान लीजिए कि आप आवेदन कर देते हैं, नॉर्मली क्या होता है कि आवेदन किए, मान लीजिए कि 40 सीट है, मान लीजिए कि 2 लाख छात्र आवेदन किए और 2 लाख का फिर एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया, उसमें से फिर शॉर्टलिस्ट किया जाता था। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, आवेदन किए उनका बारहवीं का अंक जो होगा, और अगर कोई पहले से अमीन में है, अगर वो फिर से इसे या अनुबंध पे है, उनका जो कार्य का अनुभव है वो भी हम डिटेल बताएंगे इस वीडियो में, तो उसका भी अंक जुटेगा, कितना अंक जुटेगा वो सब निकाल करके शॉर्टलिस्ट एक तैयार किया जाएगा 10 गुना सीट से, और उन्हीं लोग को ऑनलाइन कंप्यूटर परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। आगे देखिए क्या होगा, कैसे होगा। राज्य सरकार के अधीन अनुभव प्राप्त अमीनों को उनके कार्य अनुभव के आधार पर अंक दिए जाएंगे। अनुभव के लिए अधिकतम अंक 75 होंगे, सॉरी 25 होंगे। तो अनुभव के लिए अधिकतम अंक 25 है, ठीक है। बाकी जो 75 है आ, वो आपका आ, उसी के हिसाब से आपका मेरिट बनेगा और वही शॉर्टलिस्ट आप लोग को करेंगे। तथा प्रति वर्ष के अनुभव के लिए अगर आपके पास एक वर्ष का अंक है तो 5 अंक दिए जाएंगे, और 2 वर्ष का है तो उसी तरह 10 अंक दिए जाएंगे। तो इस तरह से करके अधिकतम आपको 25 अंक मिलेंगे। कार्य अनुभव की गणना कैलेंडर वर्ष के अनुसार की जाएगी एवं एक कैलेंडर वर्ष में 6 माह से अधिक के अनुभव को एक वर्ष एवं 6 माह से कम अनुभव को 0 वर्ष माना जाएगा।
यानी कि अगर कोई छः माह तक ही काम किए हैं या उससे कम का उनका अनुभव है तो उन्हें जीरो इसमें अनुभव में जीरो मार्क्स मिलेंगे। छः माह से अधिक और एक वर्ष तक है तो उन्हें पाँच अंक, उसके बाद फिर अगर और एक वर्ष है तो फिर पाँच अंक। अगर मान लीजिए कि एक वर्ष चार महीना आप किए हैं तो आपको पाँच ही अंक मिलेगा। एक वर्ष छः महीना से ऊपर हो जाएगा तो फिर आपको दस अंक मिल जाएगा। तो इस तरह से करके आपका कार्य अनुभव का जो है वो आपको इसमें प्राप्त अंक प्राप्त होंगे और जो आपका मार्कशीट होगा ट्वेल्व का, उसमें जो अंक होगा उसके अनुसार आपका शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए आवेदन फीस में जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को बोला जा रहा है सात सौ रुपया और एससी एसटी दिव्यांग को तीन सौ पचास रुपया यहाँ पे है। यहाँ पे जो पूरा नोटिफिकेशन है आ, इसका हम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं, कमेंट बॉक्स में भी दे देंगे, वहाँ से आप लोग इसे ओपन करके सारा इसका नोटिफिकेशन आप लोग पढ़ लें, समझ लें, उसके बाद इस फॉर्म को फिलअप कर दें। हो सकता है आपका ट्वेल्व में मार्क्स कम हो और आप इसे फिलअप कर दिए तो आपका सात सौ रुपये बेकार हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे जो लिखा गया है साफ साफ उसके अनुसार आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा। अगर आप लोग ठीक लगता है तो ज़रूर भरिए। यहाँ पे जिस तरह से लिखा गया है, जिस तरह से समझाया गया, उस तरह से मैंने समझा दिया। आप लोग को नोटिफिकेशन मैं डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप लोग इसे डाउनलोड करके पढ़ लें। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।